मस्ते दोस्तों वेलकम टु माई चैनल मैं हुकी रन और आज आप लोगे सामने लेकर किया हूँ डाइट प्लान बहुत सारे कमेंट्स आया है डाइट प्लान बताने के लिए और इसलिए आज में यह वीडियो आप लोगे सामने लेकर किया हूँ डाइट प्लान बहुत ही अगर आपका फैक बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो मेरा ये टाइट प्लान आप फॉलो किजी और दस दिन के अंदर में मिनिमम साथ दिन के अंदर में आप 10 किलों से जादा बेट दूस किजी बहुत साले सेलेटिस को आप लोगों ने देखा हुगा दोस्तों जैसे कुछी दिनों पहले अमिर खांप की फिल्म आई थी अदिना का यए अग्यादर में अधिश्टी किया तो क्या करते हैं वह लोग क्या करते हैं जिसके बएट ज्यादा बहुत ज़्यादा बेट लूस करते हैं तो दोस्तों मैं यह बता रही हो किसी करे करका कोई दवाई अ प्लान पॉलो करते हैं जिसकी बज़य से वो अपना पहुत ही जंदी लूज करते हैं वही टाइट अगर आप भी फॉलो करोगी दोस्तों तो आपके विए जय को जोएंगे तो सुपल तरीका है पहुत ज़ असान तरीका है अगर आप इसको डेली मतब गंजीन उब अगर ब् तो 10 kg मैं इसका क्यानेक्टी देती हूं 10 kg वेट लूज होगा ही होगा तो सबसे कहले आपको करना क्या है सुबह उठना है सुबह उठने के साथ ही आप अगर आप exercise करते हो exercise कीजिए और अगर exercise आप नहीं करते हैं तो बिना exercise के विए आप निम्बू पानी पी सकते हो और अग तो आप गरीक के दीए पीना है तो अगर ऑगनी करते हो इसके पीव और अपको करना ही करना गाया और exercise करो तो आपके जो fat बहुत जल्दी बढ़न होगा, fat लोग गेंड क्यों करता है, fat गेंड करने का रीजन होता है, जितना हम खाते हैं उससाथ से हमारा exercise नहीं हो पाता है, हमारा body इतना move नहीं कर पाता है, वो क्या होता है, fat नहीं होता है, पेट का, पेट की चर्वी सबसे जल्दी आगे बहार पेगता है, और लोगों को सबसे जादा इसका problem होता है, इसलिए सुबह उपने के साथ ही आप exercise करें, और उसके बाद नेंबू पानी पीजिए, और अगर नेंबू पानी नहीं है तो आप क्रिंटी पीजिए, पेस्ट जासा रेडी कर लीजिए और उसमें अभी नमक और नेंबू कुछ भी याड़ करना है आप इसको फ्रीज में रखिए अगर आप इसलिए मैं बताईए फ्रीज में रखने के लिए क्योंकि आप डेली डेली इसको बनानी सबते अगर बीना नेंबू और नमक याप रखो गे तो पुफ़ दिन तक चलेगा और इसको डेली आपको एक चमच निकालना है और पानी में डाल करके घूल लेना है और उसकी बात आप चाहो स्वार के लिए तो नॉर्मल सॉल्ट जिसमें सोडियों वाला होता गोर यूज करना आपको रॉक सॉल्ट यानि की काला कालनमक वेगरा देता है वो यूज करें बार के मार्केट में कालनमक बहुत ही इसली होता है तो स्वार के लिए वो डाल दो और निम्बू का दो चार बंद किरा करके पीजिए आपको सुबह में एक्सरसाइस पार डेली लगवग सार दिन तक यह पीना है सुबह के यह रू ब्रिकफास्ट में आपको बहुत ही जीज़ लेना है आपको कुछ भी ज्यादा है विए खाना है रेट ले सकते हैं बोल भीट ब्रेट या फिर मल्टी ग्रेंग डाता है दोनों सब कोई भी ब्रेट लिजिए और उसका सैंविच बना के खाई हैं सैंविच बनाने में भी बहुत सारे फ्रूट्स बड़ा जैसे होते हैं वो यूज कर सकते हैं कुकुम्बर हो गया टमाटर हो गया निखीरा टमाटर प्याज यह सब लेजिए और स्वार्ट के साब से थोड़ा साब ब्लैक पेपर नमक यानि नमक मैनिज बताए ब्लैक नमक काला नमक बो डालिए म ब्लैक यूज कर सकते हैंसे प्यकोंबर हे और मयोनीज और सॉस कर किसंपीर होता है इसने प्राइव पडharte होता है इसलिए फट बडाने को करता है अब मयोनीज को डेक में एक बार्नी नमक प्याज कर सकते हैं टिल्धा घिंगी समी बढ़ाने में पर उसे विला सवर में वारा रहता है जाए जाता है तो लिए की जाता है फुमंत साने बशानगे मतले कि पाहएim पानी के साथ मैंने बताया है लग लग चार स्लाइसे सैंविशिस किखाईए और इसके साथ आप पानी इनफ मात्रा में पीजिए आपको हर दो-दो आदा-दा घंटे पे पानी का सिप लेकर के पीना है पानी ऐसा ही चीज होता है जो सबसे ज्यादा हमारे बॉड़ी में पानी कंजनी पीते जाएं उसके बर्रेकवस्ट के बाद एक ताइम ऐसा आता है फिर से हमें लग लग भूख लग जाती है यहनि लग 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 जाती है यह जिल फैले पई खाये दूघ्क हो दोढ़ आपने बहुत ही पहले एक घंडे में क्या क्या को फीजिए उस त्वा निकला हूँ होता है मार्की मेई आपीदी दोन्मिल्क, वह है साथ अगर आप तोन्मिल्क की सकते दोन्मिल्क सकते, ज्तुन दूद्ध आपको मिल रहा है, जो ठीके बाहएम भालोग में साथ जो भी नॉर्म बारत अपने की लिए, अपने होता है, बड़ा वर बानाम उसको बहुत ही हेल्थी होता है और आपको अंदर से इनर्जी भी मिलेगी और इसकी जगह पे आप पीज़वी ग्रीन टी भी पी सकते हैं या तो आप दूद के साथ आल्मोंट खाइए या फिर ग्रीन टी पीज़ए यह दोनों से और भी एक चीज़ कर सकते हैं ब्रेट फास्त लेने के बाद में एक घंटा के बाद जब आपको भूख लगे अब आते हैं लंच पे अब लंच आपको क्या करना है लंच में आपको चावल को बिल्कुल इग्नॉर करना है चावल को स्किप करना है अगर आपको बहुत ही ज्यादे चावल खाने का मन कर रहा है तो वीक में एक से दो वार थोड़ा थोड़ा कॉंटनी में लगबग एक कप के आसपस खाना है और नॉर्मल डाइट के हिसाब से अगर आप चावल को बिल्कुल भी नहीं के बरावर खाना है और इसके साथ में आप दाल खाये जो भी अच्छी कॉंटिटी में लेजिए प्याज कक्री खीरा टमाटर यह सब जादा कॉंटिटी में है चावल ताल के साथ और जब भी कुछ भी दाल है यह हंदी है इससे कुछी रपक बने खये और चीजों को बिलकुल भी नहीं कह dunno है जो हमक्याद शोटी बहुत प्रादिक मात्रा उसको बढ़ाने में हेल्फ करता है इसको बहुत ही क्म करें अगर अगर चावल प्लग बढ़ाने में हम आब तो आट लांख में शोले चावल शोली आवर कहते ह Nagas जब बहु और साथ मिखा ये दाल और सैलेट बहुत सारा कॉंटिटी में और पानी पीना बिल्खुल भी ना भूले पानी कसीप आपको हर आदे गंटे पे लेना ही लेना है पानी आपकी डाइस्टन सिस्टम को बहुत ही सही रखेगा और खाने को पचाने में सबसे ज्यादा है अब लंच के बाद एक टाइम ऐसा हाता है तिससे तीन से चार बजे का टाइम ऐसा होता है स्नैक्स का टाइम होता है जिसमें हमें भूख लगती ही लगती है और उस तेम यह में कुछ न कुछ खाने का मुन करता है तीन चार हो गया त्युक्त चे वे बुप लगती ही है। अस चलिए इस चिए चाहना है तो छोग भी ऊपकाना है उस्टेम को क्या खाना है? यह उस्टेम आपको खासथे ज़ए ओब सकते हैं लुभ फाइवर बिसक्टे खाते हैं बीओ करें आप इज़ी चाने में वह सकते हैं और अभी जो मैं पता रही है है इस टाम आप लिए बिसकिट खाईए और उसके साथ में आपको खा सकते हैं नट्स यानिकी बादम जो होते हैं मुणफली यह खा सकते हैं और और उसके चना होता है काला चना उसको बुणा हुआ बहुत ही खाने से बहुत ही अच्छा एक एक एनर्जी भी मिलता है और एक हमारा पेस्ट भी थोड़ा चीन हो जाता है यह खाना है आपको स्नैक्स में और उसके तक आपको इस तरह चाय का भी टाइम होता है बहुत लोग को चाय की एक हैबिट होती है तो चाय की जग़ा पे चीनी भी नहीं चाहिए पिते हैं तो चीनी बातों को घ्याँ रखना पड़ेगा इस तरह आको चीनी वर बिल्कु भी नहीं पीना है और और मैदा से बनावा चीज कुछ भी नहीं खाना है स्नैक्स का टाइम हो गया और पानी बिल्गुल भी न भूले जब भी आपको प्यास लगे खर आदे घंडे का पानी पीना है अब चलते हैं डिनर पे तो डिनर में मैंने जो लंचे में बता हैं अगर आप चलते हैं ओक वो नाव बापको, अब में ढहें इस्की सब्सक्राइब जरी डिनार में में स्मुलदा के तो इस च्छेश में खाना little sandwich के नशाणी को, मुल जब चादा है जोड़े जड़ी जदी आप करने जया स्कितlet मोमार्केच कहा है बहुत सारे हैं जो मार्किट में इसली गाजर हो गया, स्कैक्सिकम हो गया इन सब को बॉल करके इसमी नमख बिना काला नमख इसके बाद ब्लैक के पर यह सब्सक्राइब में इसली अगलेबल हो इसका सूप बना के पीजिए और फिर आप खाना इसको पीजी तो आप खाने को स्कीप करके यह पीजिए आपकी जो वेट दस दिन है साथ दिन उससे भी बहुत ही जल्दी इसके अलावा अगर आप नॉर्मल खाना खाना चाहते हैं तो आप चिकल ले सकते हैं जो चिकन खाना चाहते हैं और चिकन को आपको जादा तेल में फिल्कुल भी फ्राइ नहीं क जादा मसाले का स्वाल पिल्कुल भी नहीं करना है इसको आपको बहुत ही सिंपल तरगी से बनाना है अगर अक्रिश माइकरोवेब है तो ग्रिल टाइब से बनाएए सुखा सुखा चिकन बनाएए हलका सब मसाले स्ट्रिंकल करके इसको बेक कीजिए और वो खाई आपका चली चली कनले कि शार घुर मसाले करें रिखने की पैर पानीर मसाले केजी बदी सила कंशा आपकर आपकर अर्टाम जो है पनीर मसाले के लुaction समाली। तो आपका जो वेट है साथ दिन से भी पहले यानि बहुत ही ज़नी वेट लोज होगा यह हमार हो गया डाइट प्लान अगर इसको आप दोस्तों साथ दिन तक फॉलोग करोगे तो साथ दिन में आप 10 किलो से भी ज्यादा वेट लूज कर सकते हो इसको फॉलोग कीजिए और अगर यह मेरा दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज कमेंट सेक्शन में अपने अनगव जरूर शेयर कीजिएगा क्योंकि बहुत ही सिंपल डाइट प्लान है बहुत ही इसली है आप अपने घर में इसली इसको कर सकते है और फैटी लोग बिल्कुल इसको कर सकते हैं तो उमीद है आज का की वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों और अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक अपने फ्रेंड फैमिलिक साथ इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए क्योंकि बहुत लोगों को डाइट पान की जरूरत है बहुत लोगों को इसके डिमांड करते हैं तो प्लीज ज्यादे ज्यादे इसको शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी इसका लाग मिल सके और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए कमेंट करके जरूर बताईए और मेरे वीडियो चैनल को बते का अपनी सब्सक्राइब नही झाल